एक जंगल में काफी पक्षी रहा करते थे। सब पक्षियों ने अपनी अपनी भोजन की फसलें लगाई हुई थीं ताकि उन्हें भोजन ढूंढने की कोई भी दिक्कत ना हो। आज ही उसी जंगल में एक कालू कौवे का परिवार रहने के लिए आता है।
कालू जी, ये जंगल तो बहुत ही बड़ा और सुंदर है। हम अब हमेशा इसी जंगल में रहेंगे। हाँ रानी, तुमने एकदम ठीक कहा, ये जंगल तो वाकई बहुत सुंदर है। चलो भाई, अब हम अपना नया घोंसला बना लेते हैं, उसके बाद हमें भोजन भी तो जमा करना है।
कुछ देर मेहनत करने के बाद कालू कौवा और रानी कौवी अपना एक नया घोंसला बना लेते हैं।
चलो रानी, मुझे बहुत जोर से भूख लग रही है, हम भोजन ढूंढने के लिए चलते हैं।
ये कहकर कालू कौवा और रानी कौवी अलग-अलग दिशा में भोजन की तलाश में निकल जाते हैं।
ये कैसा जंगल है, मैं कब से भोजन ढूंढ रहा हूँ, परंतु मुझे अभी तक एक गंदुम की बाली भी नहीं मिली है। मैं तो परेशान आ गया हूँ।
रानी कौवी कालू कौवे को ढूंढती हुई कालू कौवे के पास आ जाती है।
कालू जी चलें, मुझे भोजन मिल गया है, मैं अभी घोंसले में रख कर आ रही हूँ। चलें हम मिलकर भोजन खाते हैं।
फिर कालू कौवा, रानी कौवी और राजू कौवा मिलकर वे भोजन खाने लगते हैं। अगले दिन कुछ पक्षी कालू कौवे के पास आते हैं।
हमारे जंगल में आप दोनों का स्वागत है कौवा और कौवी। ये जंगल बहुत अच्छा है, परंतु यहाँ भोजन ढूंढने में थोड़ी दिक्कत होती है, इसीलिए आप दोनों मेहनत करके अपनी एक गंदम की फसल लगा लें ताकि आपका परिवार आराम से भोजन खा सके और आपको कोई दिक्कत ना हो। वैसे भी बारिशों का मौसम आने ही वाला है, आप दोनों बारिशें आने से पहले पहले ही अपनी गंदम की फसल लगा लें।
हाँ, मीनू चिड़िया एकदम ठीक कह रही है। हम सब पक्षियों ने भी कड़ी मेहनत करके अपनी अपनी फसलें लगा ली हैं और अब हमें भोजन ढूंढने की कोई भी दिक्कत नहीं होती है।
हाँ हाँ पक्षियों, तुम सब एकदम ठीक कह रहे हो। अब से मैं बहुत कड़ी मेहनत करूंगा और अपनी एक गंदम की फसल लगा लूंगा। अच्छा कौवा और कौवी, अब हम चलते हैं। अगर कुछ मदद की जरूरत हो तो हमें जरूर बताना।
फिर सारे पक्षी वहां से चले जाते हैं।
ये पक्षी अपने आप को क्या समझते हैं? ये अगर अमीर हैं तो क्या ये मुझे कुछ भी कहकर चले जाएंगे? मुझसे मेहनत वहनत नहीं होती है और मैं मेहनत करके अपनी गंदम की फसल नहीं लगाऊंगा।
हाँ कालू जी, वैसे भी हमसे भोजन ढूंढने की मेहनत तो होती ही नहीं है और ऊपर से हम गंदम के बीज कहाँ से ढूंढेंगे? मुझसे तो इतनी मेहनत नहीं होगी। रानी, अब मुझे कुछ ऐसा करना पड़ेगा जिससे हमें बिना मेहनत किए ही बैठे बैठाए भोजन मिलता रहे। हम्म हाँ रानी, मुझे एक बहुत ही बढ़िया सा उपाय आ गया है। अब हमें मेहनत नहीं करनी पड़ेगी और बैठे बिठाए हमें भोजन मिलता ही रहेगा। क्या उपाय है कालू जी, जल्दी बताएं मुझे।
फिर कालू कौवा रानी कौवी को अपना शातिर उपाय बताने लगता है। अगले दिन कालू कौवा अपनी आंखों पर पट्टी बांधकर पक्षियों के पास चला जाता है।
अरे कालू कौवे, ये तुमने अपनी आंखों पर पट्टी क्यों बांधी हुई है? क्या हुआ है तुम्हारी आंखों को?
पक्षियों, मेरे साथ बहुत बुरा हुआ है, मैं बता भी नहीं सकता हूँ तुम सबको।
कालू कौवे, क्या हुआ है बताओ हमें, और तुम ये बर्तन लिए क्यों घूम रहे हो? आखिर क्या हुआ है तुम्हारे साथ?
पक्षियों, कल मैं अपनी गंदम की फसल लगाने के लिए गंदम के बीज ढूंढ रहा था कि अचानक चीलों ने मेरे राजू कौवे पर हमला कर दिया और राजू कौवे को बचाने के चक्कर में चीलों का पंजा मेरी दोनों आंखों में लग गया और उसी समय मेरी दोनों आंखें खराब हो गई हैं और अब मुझे कुछ दिखाई नहीं दे रहा है। वैद्य जी ने मुझे कहा है कि अब मैं कभी भी कुछ नहीं देख पाऊंगा और अब मैं हमेशा हमेशा के लिए अंधा हो गया हूँ। कालू कौवे, ये तो सच में तुम्हारे साथ बहुत बुरा हुआ है। अब तुम भोजन कैसे ढूंढोगे और अब तुम अपने परिवार का ध्यान कैसे रखोगे? मीनू चिड़िया, मुझे अपनी परवाह नहीं है, परंतु मेरा बेटा राजू कौवा अभी बहुत छोटा है, मैं उसे अकेला छोड़कर भोजन ढूंढने कैसे जा सकती हूँ? और कालू जी की तो दोनों आंखें ही चली गई हैं, वे भी भोजन नहीं ढूंढ सकते हैं। अब तो मेरा परिवार भूखा ही मर जाएगा। नहीं नहीं रानी, मेरी आंखें चली गई हैं तो क्या हुआ, मैं यहाँ पर ये बर्तन लेकर खड़ा रहूंगा। कोई ना कोई पक्षी तो मेरी मजबूरी देखकर मुझे भोजन दे ही देगा। कालू कौवे, कोई ना कोई नहीं, बल्कि हम पक्षी ही तुम्हें भोजन देंगे, तुम बिल्कुल चिंता मत करो।
इतना कहकर सारे पक्षी वहां से चले जाते हैं। कुछ देर के बाद सभी पक्षी थोड़ा-थोड़ा भोजन लेकर आते हैं और एक-एक करके पक्षी अपना-अपना भोजन कालू कौवे के बर्तन में डालकर वहां से जा रहा होता है। थोड़ी देर के बाद कालू कौवे का बर्तन अब भोजन से भर गया होता है और सब पक्षी भी वहां से चले गए होते हैं।
अरे वाह कालू जी, आपने तो कमाल की एक्टिंग की है अंधे कौवे की, और अब किसी पक्षी को हम पर शक भी नहीं होगा और हम बिना मेहनत किए ही भोजन खाएंगे। हाँ रानी, अब बिना मेहनत किए स्वादिष्ट भोजन के मजे लो।
अगले दिन भी कालू कौवा ऐसे ही एक बर्तन लेकर बैठ जाता है।
कोई तो पक्षी इस गरीब अंधे पक्षी की मदद करे, बहुत भूख लग रही है, कोई तो मुझे भोजन दे दो।
कालू कौवा ऐसे ही पक्षियों को बेवकूफ बना रहा था और सभी पक्षी कालू कौवे का बर्तन भोजन से भर देते हैं। कुछ दिन ऐसे ही गुजर जाते हैं। एक महीने के बाद जंगल में एक सच का अंधा कबूतर मांगने के लिए आता है।
अरे कोई पक्षी मेरी मदद करो, इस अंधे कबूतर को कोई भोजन दे दो। अरे ये अंधा कबूतर यहाँ कहाँ से आ गया है? जरूर ये भी मेरी तरह नाटक कर रहा है।
फिर कालू कौवा इस अंधे कबूतर के पास जाता है।
ए अंधे कबूतर, चलो भाई यहाँ से चले जाओ, ये मेरी जगह है, मेरे मांगने का धंधा तुम खराब मत करो, चलो भाई यहाँ से निकलो।
ये सब बैठा तोता भी देख रहा होता है और वे तोता फौरन ये बात पक्षियों को बताने के लिए चला जाता है। तोता पक्षियों के पास आता है और पक्षियों को सारी बात बताने लगता है।
तोते, परंतु ऐसा कैसे हो सकता है? कालू कौवा हमसे इतना बड़ा झूठ कैसे बोल सकता है? मीनू चिड़िया, मुझे तो वे कालू कौवा पहले से ही लालची और कामचोर लगता था।
हाँ मीनू चिड़िया, उस कालू कौवे की आंखें बिल्कुल ठीक हैं। वे कालू कौवा हम सब पक्षियों को पागल बना रहा है।
ठीक है पक्षियों, मेरे पास एक उपाय है जिससे कालू कौवे की सच्चाई हमारे सामने आ जाएगी।
फिर मीनू चिड़िया और पक्षी कुछ फल लेकर कालू कौवे के पास जाते हैं।
कालू कौवे, तुम बहुत ज्यादा मासूम पक्षी हो, इसीलिए हम सब पक्षी तुम्हारे लिए ये फल लेकर आए हैं, परंतु ये फल हम तुम्हें एक ही शर्त पर देंगे। हम तुमसे एक परीक्षा लेंगे, अगर तुम उस परीक्षा में सफल हो गए तो ये सारे फल हम तुम्हें दे देंगे।
कालू कौवे, वैसे तो तुम्हें ये फल नजर नहीं आ रहे होंगे, परंतु ये बहुत सारे फल हैं।
कालू कौवा इतने सारे फल देखकर लालच में आ जाता है और कहता है,
पक्षियों बताओ मेरी क्या परीक्षा है? कालू कौवे, मेरे बराबर में जो पक्षी खड़ा है तुम्हें इसका नाम बताना है। तुम देख तो नहीं सकते, इसीलिए मैं थोड़ा-थोड़ा तुम्हें इसके बारे में बताती हूँ। मेरे बराबर में जो पक्षी खड़ा है इसका रंग काला है।
कालू कौवा मन ही मन सोचता है।
मीनू चिड़िया के बराबर में तो बुलबुल खड़ी है, तो फिर मीनू चिड़िया काला रंग क्यों कह रही है? परंतु मैं तो सच ही बताऊंगा। मीनू चिड़िया तुम्हारे बराबर में बुलबुल बहन खड़ी है और इनका रंग ब्राउन है। तुम मुझसे झूठ बोलकर मेरी परीक्षा ले रही हो। तुमने बिल्कुल ठीक कहा कालू कौवे। अब ये बताओ कि तुम्हारे सामने ये जो फल रखे हैं ये कौन से फल हैं? इन फलों का रंग पीला है। अब बताओ ये कौन से फल हैं? अरे मेरे सामने तो ये सेब रखे हुए हैं, तो फिर मीनू चिड़िया इसका रंग पीला क्यों बता रही है?
कालू कौवा लालच में ये भूल जाता है कि वे अंधे होने का नाटक कर रहा है।
मीनू चिड़िया तुम मुझसे झूठ मत कहो, मेरे सामने ये जो फल रखे हैं ये सेब हैं और इनका रंग लाल है।
कालू कौवे, तुम्हारा सच अब सबके सामने आ गया है। तुम कितने बड़े धोखेबाज हो। तुम अंधे नहीं बल्कि तुम अंधे होने का नाटक कर रहे हो।
कालू कौवे, तुम्हें शर्म आनी चाहिए। हम सब पक्षियों ने तुम्हारा इतना ख्याल रखा और तुमने हम पक्षियों को इतना बड़ा धोखा दिया।
अब कालू कौवे की पोल पट्टी सब पक्षियों के सामने खुल गई थी और कालू कौवा अपनी आंखों से वे पट्टी भी हटा देता है।
मुझे माफ कर दो पक्षियों, मुझसे मेहनत नहीं होती, इसीलिए मैंने ये अंधे होने का नाटक किया। कालू कौवे, तुमने हमें धोखा दिया है और धोखेबाज पक्षियों की हमारे जंगल में कोई जगह नहीं है।
फिर सब पक्षी कालू कौवे के परिवार को अपने जंगल से निकाल देते हैं और इस तरह कालू कौवे को अपनी गलती की सज़ा मिल जाती है। इस कहानी से हमें ये सीख मिलती है कि हमें कभी भी किसी को भी धोखा नहीं देना चाहिए। ये कहानी एक चिड़िया की है जिसका नाम मीनू चिड़िया था। मीनू चिड़िया बहुत ही ज़्यादा मेहनती चिड़िया थी। हर साल मीनू चिड़िया कोई ना कोई व्यापार करके काफ़ी ज़्यादा मुनाफा कमाती थी। इस बार भी मीनू चिड़िया ने अपनी ज़मीन पर तरबूज के बीज बो दिए थे और अब कुछ ही दिनों बाद उसकी तरबूज की फसल निकलने ही वाली थी।
बस जल्दी से मेरी तरबूज की फसल निकल जाए ताकि मैं वे तरबूज बेचकर काफी ज्यादा मुनाफा कमा सकूं।
मीनू चिड़िया ऐसी बैठी होती है कि वहां पर एक कबूतर आ जाता है।
इस बार तुम कौन सा व्यापार कर रही हो? हर साल तुम कोई ना कोई व्यापार कर कर काफी ज्यादा मुनाफा कमाती हो। इस बार तुमने कौन सा व्यापार करने का सोचा है?
कबूतर, इस बार मैं तरबूज का व्यापार कर रही हूँ। मैंने अपने तरबूज के बीज जमीन में बो दिए हैं। बस अब कुछ ही दिनों बाद मेरी तरबूज की फसल निकल जाएगी। उसके बाद मैं अपने सभी तरबूज बेचकर काफी ज्यादा मुनाफा कमाऊंगी।
मीनू चिड़िया, ये तरबूज का व्यापार करने में तुम्हारा नुकसान भी हो सकता है।
नुकसान? वो कैसे कबूतर? मेरा इसमें क्या नुकसान होगा?
अक्सर तरबूजों में कीड़े लग जाते हैं। अगर तुम्हारी तरबूज की फसल में भी कीड़े लग गए तो तुम्हारा तो बहुत बड़ा नुकसान हो जाएगा।
नहीं कबूतर भाई, मैं अपनी तरबूज की फसल का बहुत अच्छे से ध्यान रखूंगी। एक भी कीड़े को अपनी फसल के आसपास भी आने नहीं दूंगी।
हाँ मीनू चिड़िया, वैसे भी तुम्हें तो कितने सालों का अनुभव है, तुम कितने सालों से ये फसल लगाने का काम कर रही हो।
वैसे कबूतर, कल जब मैं तुम्हारे घर के पास से गुजर रही थी तो तुम्हारे घर से तुम्हारी पत्नी की लड़ाई की आवाजें आ रही थी। कल क्या हुआ था कबूतर?
क्या बताऊं मीनू चिड़िया, मेरी पत्नी ने मुझे दो तीन दिन से परेशान करके रखा हुआ है। वह मुझसे कह रही है कि मैं उसे एक सोने का हार दिलाऊं, लेकिन मेरे पास तो इतने पैसे ही नहीं हैं कि मैं अपनी पत्नी को सोने का हार दिलाऊं।
अच्छा, तो इस बात पर आप दोनों की कल लड़ाई हो रही थी। जभी तो मैं बोलूं आप दोनों के घर से इतनी जोर जोर से लड़ाई की आवाजें आ रही हैं। तुम अपनी पत्नी को प्यार से समझाओ, तुम्हारी पत्नी मान जाएगी। अगर वे फिर भी ना मानी तो मैं तुम्हारी पत्नी को समझाऊंगी, वे मेरी बात तो जरूर मान लेगी।
ठीक है, मैं अपनी पत्नी को एक बार फिर से समझाऊंगा, लेकिन अगर उसने मेरी बात ना मानी तो तुम आकर उसे समझाना।
और फिर मीनू चिड़िया और कबूतर अपने अपने घोंसलों की तरफ चले जाते हैं। उस जंगल में एक बहुत ही ज़्यादा अमीर कालू कौवा रहता था। कालू कौवे के पास किसी भी चीज़ की कोई भी कमी नहीं थी। वे बहुत ही ज़्यादा अमीर था। कालू कौवे जितना अमीर पक्षी तो पूरे जंगल में कोई भी ना था।
तोते गुलाम, जाओ जाकर मेरे लिए अंगूर लेकर आओ, मेरा अंगूर खाने का बहुत मन है, जल्दी जाओ। जो हुक्म कौवे सेठ, मैं अभी आपके लिए मीठे मीठे अंगूर लेकर आता हूँ। एक वो दिन था जब मैं बहुत ही गरीब पक्षी हुआ करता था। मेरे पास खाने को भोजन भी नहीं हुआ करता था, और तो और मैं पक्षियों से भोजन मांगता था या फिर उनका भोजन चोरी कर लेता था। लेकिन आज मैं इतना अमीर पक्षी हूँ, यहाँ तक के पक्षी मुझसे आकर भोजन मांगते हैं।
कालू कौवा था तो बहुत ही ज़्यादा अमीर, लेकिन कालू कौवा बहुत ही ज़्यादा लालची भी था। कुछ महीने ऐसे ही बीत जाते हैं। एक दिन मीनू चिड़िया कहती है,
चलो मैं अपनी तरबूज की फसल के पास जाती हूँ। मेरी फसल तो बड़ी हो गई होगी और काफी ज्यादा पक भी गई होगी। चलो मैं जल्दी से जाती हूँ।
और फिर मीनू चिड़िया अपनी तरबूज की फसल के पास चली जाती है।
जब मीनू चिड़िया अपनी तरबूज की फसल के पास आती है तो वे देखती है उसकी फसल तो काफ़ी ज़्यादा बड़ी हो चुकी थी, लेकिन उन्हीं फसलों में एक तरबूज काफ़ी ज़्यादा बड़ा हो चुका था। इतना बड़ा तरबूज देखकर मीनू चिड़िया तो हैरान हो जाती है।
बाप रे बाप, इतना बड़ा तरबूज मैं अपनी जिंदगी में पहली दफा देख रही हूँ। इस बार तो इतना बड़ा तरबूज लगा है मुझे। अब इतने बड़े तरबूज का मैं क्या करूँगी? ये तरबूज तो मेरे किसी भी काम का नहीं है, कोई पक्षी भी मुझसे ये तरबूज नहीं खरीदेगा। चलो कोई बात नहीं, मेरे पास तो वैसे ही इतने सारे तरबूज हैं, मैं ये सभी तरबूज तोड़कर बेच दूंगी और मुनाफा कमाऊंगी।
मीनू चिड़िया इतना बोलती ही है कि वहाँ पर एक बुलबुल आ जाती है।
बाप रे मीनू चिड़िया, इतना बड़ा तरबूज, इतना बड़ा तरबूज तो मैं जिंदगी में पहली बार देख रही हूँ। बुलबुल बहन, मुझे भी समझ में नहीं आ रहा कि ये तरबूज इतना बड़ा कैसे हो गया। क्या ये इतना बड़ा तरबूज आप मुझसे खरीदेंगी? ना ना, मैं इतना बड़ा तरबूज लेकर क्या करूँगी? ये इतना बड़ा तरबूज मेरे किसी भी काम का नहीं है। कोई बात नहीं बुलबुल बहन, आप मुझसे ये छोटे वाले तरबूज ही खरीद लें। मीनू चिड़िया, मैं सिर्फ अभी तुम्हारी ये फसल देखने के लिए आई थी, तरबूज तो मैं किसी और दिन आकर खरीद लूंगी। मैं अभी चलती हूँ।
फिर बुलबुल वहाँ से चली जाती है। फिर बुलबुल जंगल के सभी पक्षियों को वे बड़े तरबूज की बात बता देती है कि मीनू चिड़िया को इस बार इतना बड़ा तरबूज लगा है। अब उस बड़े तरबूज की बात उड़ती उड़ाती अमीर कालू कौवे तक भी पहुंच जाती है। कालू कौवा कहता है,
क्या इस बार मीनू चिड़िया को काफी ज्यादा बड़ा तरबूज लगा है, लेकिन वे मीनू चिड़िया उस बड़े तरबूज का क्या करेगी?
वो तो मुझे नहीं पता कि वे चिड़िया इतने बड़े तरबूज का क्या करेगी, लेकिन वे चिड़िया कह रही थी कि इतना बड़ा तरबूज उस चिड़िया के किसी भी काम का नहीं है।
अगर वे बड़ा तरबूज मैं खरीद लूं तो तो मैं और भी ज्यादा अमीर पक्षी कहलाऊंगा। मेरे पास इतना बड़ा तरबूज जो होगा, मुझे और भी ज्यादा अमीर पक्षी बनना है, इसीलिए मैं मीनू चिड़िया से वे बड़ा तरबूज खरीद लूंगा। चलो तोते गुलाम, मुझे उस मीनू चिड़िया के पास ले चलो।
फिर वे तोता कालू कौवे को लेकर मीनू चिड़िया के पास चला जाता है।
आओ आओ कालू कौवे, मुझे तो आज हैरत हो रही है कि तुम इतने अमीर पक्षी हो, फिर भी तुम मुझसे मिलने के लिए यहाँ पर आए हो।
मीनू चिड़िया, मुझे इस बड़े तरबूज के बारे में पता चला, जभी तो मैं ये बड़ा तरबूज देखने के लिए आया हूँ। आखिर इतना बड़ा कैसे हो गया ये तरबूज?
वो तो मैं नहीं जानती हूँ, लेकिन इतना बड़ा तरबूज मेरे किसी भी काम का नहीं है।
मीनू चिड़िया, ये बड़ा तरबूज मैं तुमसे खरीदने के लिए तैयार हूँ। मुंह मांगी कीमत दूंगा मैं तुम्हें इसकी।
नहीं कालू कौवे, तुम इतना बड़ा तरबूज लेकर क्या करोगे? मैं ये तरबूज किसी भी पक्षी को नहीं बेचूंगी।
चिड़िया, ये बड़ा तरबूज तुम्हारे किसी भी काम का नहीं है, इसीलिए ये तरबूज तुम मुझे बेच दो। तुम मुझे जितने पैसे बोलोगी मैं तुम्हें उतने दे दूंगा।
लेकिन कालू कौवे, मैं जब ये तुम्हें तरबूज दे दूंगी, उसके बाद ये तरबूज तुम मुझे वापस नहीं करोगे, क्योंकि इस तरबूज के बदले में जो भोजन तुम मुझे दोगे, उस भोजन से मैं अपने लिए एक घर लूंगी।
तुम अगर वापस भी लेना चाहोगी तो मैं तुम्हें नहीं दूंगा।
ठीक है कालू कौवे, तो फिर मैं तुम्हें ये बड़ा तरबूज बेच देती हूँ।
फिर कालू कौवा मीनू चिड़िया को पांच बड़ी बड़ी भोजन से भरी पोटलियां दे देता है। मीनू चिड़िया भी काफी ज्यादा खुश हो जाती है। और फिर तोता वे बड़ा तरबूज एक रेड़ी पर रखकर वहां से ले जाता है।
कौवे सेठ जी, अब तो आप और भी ज्यादा अमीर पक्षी कहलाएंगे, क्योंकि आपके पास इतना बड़ा तरबूज जो है। हाँ तोते गुलाम, अब पूरे जंगल में सबसे ज्यादा अमीर पक्षी हूँ मैं, मुझसे ज्यादा कोई भी नहीं है अमीर पक्षी।
जंगल में रात भी हो जाती है। वे तरबूज जो इतना बड़ा था वे इसलिए था क्योंकि उस तरबूज में काफी सारे कीड़े भरे हुए थे, जिस कारण वे तरबूज काफी ज्यादा बड़ा था। वे सभी कीड़े तरबूज को सुराख कर कर उस तरबूज से बाहर निकल जाते हैं। फिर क्या था, कीड़े निकलते ही वे तरबूज काफी ज्यादा छोटा हो जाता है। फिर जंगल में सुबह हो जाती है। कालू कौवा जब उठता है तो वे देखता है उसका तरबूज तो काफी ज्यादा छोटा हो चुका है।
तोते गुलाम, ये क्या हो गया? मेरा तरबूज इतना छोटा कैसे हो गया? कहीं ऐसा तो नहीं कि कल रात को किसी पक्षी ने मेरा बड़ा तरबूज चोरी कर लिया हो और वे यहाँ पर ये छोटा तरबूज रखकर चला गया हो। नहीं कौवे सेठ, ऐसा कुछ भी नहीं हुआ है। आप इस तरबूज को गौर से देखें, इस तरबूज में कितने सारे सुराख हैं। मुझे लगता है कि इस तरबूज में कीड़े भरे हुए थे और वे सभी कीड़े कल रात में इस तरबूज से निकल गए होंगे, जिस कारण ये तरबूज इतना छोटा हो गया है।
उस तोते की ये बात सुनकर तो कालू कौवा बहुत ज़्यादा परेशान हो जाता है, क्योंकि कालू कौवे ने ये तरबूज मीनू चिड़िया से बहुत ही ज़्यादा महंगा खरीदा था।
मेरा कितना बड़ा नुकसान हो गया है, अब तो मीनू चिड़िया मुझसे ये तरबूज वापस भी नहीं लेगी।
फिर इस तरह उस कालू कौवे को अपनी लालच की सज़ा मिल जाती है। दोस्तों, इस कहानी से हमें ये सीख मिलती है कि हमें अपनी ज़िंदगी में कभी भी लालच नहीं करनी चाहिए, क्योंकि लालच बुरी बला है।